हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं चावल के पापड़, वो भी बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे पापड़ ये बने हैं और फूल कर ये ऐसे आ रहे हैं बिल्कुल पॉपकॉर्न की तरह। ज़रा सा आप इसको ऑयल में डालिए और ये एकदम से फूल जाते हैं और बहुत ही क्रंची और टेस्टी ये पापड़ बनते हैं। आप बच्चों को बना के दे सकते हैं। यहाँ पे ये जो पापड़ हैं वो हमने बनाए हैं चावल से। यहाँ पे आटा नहीं लेना है आपने, नॉर्मल चावल घर में पड़े हैं उनसे बना लीजिए और सिर्फ एक दिन में ये रेडी हो जाते हैं। यहाँ पे एक कप चावल का लिया है मैंने, उसे पानी में भिगो दिया है ओवरनाइट। ये रात भर भीगा रहेगा, उसके बाद फिर हमने इसको पीसना है। इसमें से जो एक्स्ट्रा पानी है ये जो भिगो के रखा था वो निकाल देते हैं। और यहाँ पे चावल ये देखिए बिल्कुल मैंने पानी में से धो लिए हैं एक बार फिर दोबारा से, और इसे हम ग्राइंडर में डालकर बिल्कुल महीन पीस लेंगे। इसमें दरदरापन नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनानी है आपने इसकी। यहाँ पे आपने टोटल पानी जो लगाना है वो आठ कप लगाना है। एक कप चावल के आटे में आपने आठ कप पानी लगाना है। आप अब देख लीजिए इसमें आपने जितना डाला है उसको मेज़र कर लीजिए पहले। यहाँ पे हमने इसको पीस लिया है और ये जो ढक्कन है इसको भी धोकर इसके अंदर डाल लेते हैं क्योंकि इसमें भी चावल का पेस्ट लग चुका है। तो लीजिए ये पेस्ट हमारी रेडी है। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं, बड़ा पतीला लेंगे भारी तले का, उसमें हम स्ट्रेनर रख के ये पे, जो ये पेस्ट बनाई है हमने इसको डाल देते हैं ताकि अगर इसमें कोई चावल रह जाए तो वो छन जाएगा, तो वो पापड़ में नहीं आएगा, वो अच्छा नहीं लगता है पापड़ के अंदर। तो यहाँ पे इसे छान लेते हैं हम अच्छी तरह और अब इसे गैस के ऊपर रखेंगे पकाने के लिए और पहले इसमें पानी डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने टोटल आठ कप पानी डालने हैं, तो आप नाप के डाल लीजिए। यही नाप, यही वाला कप आपने लेना है। टोटल मेरे पास आधा कप मैंने पहले भी लगा दिया इसको पीसने में, तो यहाँ पे आठ कप पानी इसके अंदर हम डाल लेते हैं। अब देखिए पानी डालने के बाद हमने इसे गैस के ऊपर चढ़ा लिया है। अब हमने इसे, इस सोल्यूशन को अच्छी तरह पकाना है और इसे छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। अगर आप छोड़ दोगे तो नीचे लम्प्स आ जाएंगे इसके अंदर। अब इसे हम चलाते हुए पकाएंगे बिल्कुल गाढ़ा होने तक। गाढ़ा होने के बाद जब इसमें बबल्स आ जाएंगे उसके बाद हमने इसको दस मिनट पकाना है। यहाँ पे एक चम्मच इसके अंदर हम जीरा डाल देंगे। यहाँ पे आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और नमक डाल देते हैं आधा चम्मच। नमक पापड़ में कभी ज़्यादा नहीं डालना चाहिए, अगर आपको कम लगे बाद में तो आप ऊपर से स्प्रिंकल कर लें क्योंकि पापड़ में नमक दिखता है बहुत ज़्यादा। यहाँ पे हम खाने वाला सोडा डाल देते हैं वन फोर्थ टी स्पून के करीब। जो हमारा नॉर्मल घर में चम्मच रहता है उसी से मैंने मेज़र करके डाला है सब कुछ। तो अब हम इसे पकाते जाएंगे जब तक ये अच्छी तरह गाढ़ा ना हो जाए। अब देखिए घोल हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया है, ये देख सकते हैं आप जो चावल है वो पकने शुरू हो गए हैं। या इसे हमने जब तक हिलाते हुए पकाना है जब तक इसमें अच्छी तरह बबल्स ना आ जाएं।
अब आप देखिए घोल हमारा कितना गाढ़ा हो गया है। अब इसमें बबल्स भी आने शुरू हो गए हैं। अब हमने इस घोल को 10 से 15 मिनट इसी तरह चलाते हुए पकाना है। बीच में आप इसे 5 से 7 मिनट ढक के पका लें, बाकी टाइम आप इसे खुला पकाएँ। जब ये अच्छी तरह पकने लग जाए, इसे आप ढक्कन लगा दें और 6 से 7 मिनट इसे ढक कर पका लेते हैं ताकि जो चावल का कच्चापन है वो अच्छी तरह निकल जाए। अब आप देख सकते हैं घोल हमारा कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। ये इसी तरह अब पकेगा। कम से कम पंद्रह मिनट तो आपने इसे पकाना है, इससे कम नहीं पकाना, नहीं तो आपके जो पापड़ हैं वो फट जाएँगे। पापड़ फटने का यही रीज़न होता है कि जो जो इसका घोल है वो थोड़ा कच्चा रह जाता है, इसलिए वो पापड़ हमारे फटते हैं। तो लीजिए हमारा घोल पंद्रह मिनट से ज़्यादा पक चुका है। अब इसे हम पापड़ बनाना शुरू करेंगे और किसी भी फ्रेम के बिना बना लेंगे हम, कोई बेलने का झंझट नहीं है। यहाँ पे मैंने एक शीट ली है, प्लास्टिक की शीट ली है, उसे हमने इस, इस तरह चारपाई के ऊपर बिछा लिया है। ये देखिए घोल की जो कंसिस्टेंसी है वो आपने इस तरह की रखनी है। अभी ये गर्म है तो गर्म गर्म ही हम फैला देंगे, ठंडा नहीं होने देंगे। अगर ठंडा कर लिया आपने तो आपके पापड़ अच्छी तरह फैलेंगे नहीं। एक कड़छी का घोल डालते हैं, इसको थोड़ा आपने मोटा फैलाना है, बिल्कुल बारीक नहीं फैलाना। अगर आप इसे थोड़ा पतला फैलाओगे तो बाद में आपके पापड़ उतरने में थोड़े दिक्कत करेंगे। आपने इसे थोड़ा थोड़ा मोटा फैलाना है। ये सूखने के बाद बिल्कुल पतले हो जाते हैं। मैं आपको जब ये सूख जाएँगे आपको दिखाऊंगी, बहुत ही पतले और अच्छे पापड़ ये बनकर रेडी होते हैं। इसी तरह हमने सारा घोल फटाफट से फैला देना है। पाँच मिनट में ये पूरी चारपाई में फैल जाएगा, क्योंकि देखिए जब हम सांचे में बनाते हैं या किसी फ्रेम में बनाते हैं या फिर बेलते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो ये लीजिए सारे पापड़ मैंने इस तरह फैला दिए हैं और दूसरी शीट पे भी फैलाए हैं। इसी तरह हम इसे सूखने देंगे, ये एक दिन की धूप में सूख कर रेडी हो जाते हैं। तो चलिए वेट करते हैं इसके लिए। यहाँ पे देखिए पापड़ मैंने उतार लिए हैं, अभी पूरा एक दिन की धूप में ये रेडी हो चुके हैं। आप देखिए पापड़ सूख कर बिल्कुल क्रिस्पी हो चुकी हैं, ये बहुत अच्छे टाइट हैं, ये इनमें कहीं भी क्रैक्स वगैरह नहीं आए हैं। पापड़ हमारे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने हैं, मार्केट से भी ज़्यादा अच्छे बने हैं। अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। यहाँ हमने कढ़ाई में ऑयल लिया है, अब इसे हम डाल लेंगे और देखिए कितना जल्दी से ये पापड़ हमारा फ्राई हो गया है। सिर्फ तीन से चार सेकंड में ये पापड़ हमारा फ्राई हो जाता है और ऑयल में से इसे निचोड़ कर अच्छी तरह आपने निकालना है। इसी तरह सारे पापड़ हमने फ्राई करने हैं। आप एक बार बच्चों को बना के दोगे तो बच्चे बार-बार आपसे डिमांड करेंगे इसकी। आप इसे बनाकर एक साल तक स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। बस ये है कि आपने इसे धूप में अच्छी तरह सुखा लेना है एक बार। देखिए डालते ही पापड़ फूल जाता है और इसे सिर्फ दो या तीन सेकंड लगते हैं फूलने में। तो लीजिए यहाँ पे मैंने सारे पापड़ बनाकर रेडी कर लिए हैं।
बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं ये पापड़। आपको मैं एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना एक सेकंड में ही ये चूरा चूरा हो गया है। और जो मार्केट में ये पापड़ मिलते हैं उनसे ज़्यादा टेस्टी बने हैं, हेल्थी हैं, क्योंकि आपने अपने हाथों से साफ़ सुथरे ढंग से बनाए हैं। आपको अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, फैमिली को बना के दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।